जब सत्य छिछला होता है तो जानते हैं कि ये सत्य है, लेकिन बहुत अंदर तक हम उसे मानते नहीं हैं कि यही सत्य है। विपसना एक बड़ा सुंदर प्रयोग है। विपसना में एक प्रयोग है जिसे, जिसका नाम है सती पट्ठान। सती पट्ठान का मतलब होता है सत्य को पाठान यानी कि पहाड़ की तरह, चट्टान की तरह अस्थाई बनाना। यानी सत्य छिछला नहीं है। सत्य जब अस्थायित्व को हासिल हो जाता है तो फिर उस स्थिति को सतीपट्ठान स्थिति कहते हैं। इसी को विपसना में यह प्रयोग कराया जाता है, सतीपट्ठान। अब सत्य क्या है? सत्य छिछला है और सत्य गहरा है। जब सत्य छिछला होता है तो जानते हैं कि ये सत्य है, लेकिन बहुत अंदर तक हम उसे मानते नहीं हैं कि यही सत्य है। जैसे कुछ दिन पहले की बात है, लता मंगेशकर जी भारत कोकिला शरीर त्याग दिया और वो चली गई। उससे पहले उनके कुछ इंटरव्यू आए थे कि मैं दोबारा लता मंगेशकर नहीं बनना चाहती। कहीं पे ये भी चर्चा आई कि लता मंगेशकर ने ऐसा कहा था। अब कितनी सच्चाई है इस बात में ये तो पता नहीं, लेकिन शायद उन्होंने ऐसा कहा था कि आज मेरे पास करोड़ों रुपए हैं, लेकिन आज मैं चाहूँ तो स्वास्थ्य खरीद नहीं सकती, मैं चाहूँ तो अपने लिए मन की शांति खरीद नहीं सकती, मैं चाहूँ तो अपने लिए एक नया जीवन खरीद नहीं सकती। यानी कि सब कुछ निरर्थक है मेरे लिए, ये सब कुछ होने के बावजूद भी मेरे लिए निरर्थक है। तो बहुत लोगों ने ये कहा कि भाई क्या फ़ायदा इस कमाई का कि अंत में जब इंसान कहता है कि मुझे ये दोबारा नहीं चाहिए। तो लता मंगेशकर ऐसा कह सकती हैं क्योंकि लता मंगेशकर ने उन सबको हासिल किया और हासिल करने के बाद बाद में सार के रूप में उस ज्ञान को उन्होंने प्राप्त किया जिसमें वो ये कहती हैं कि इन सब को पाने के बावजूद इनका कोई सार नहीं है, यानी इनका कोई अर्थ नहीं है। लेकिन आप जरा सोचिए, आज के वर्तमान युग में लता जैसे हज़ारों सिंगर चाहते हैं कि हम भी लता जैसे बन जाएं, जबकि लता मंगेशकर के उस इंटरव्यू की बातें उनको पता होंगी, बावजूद उसके वो कहेंगे कि नहीं कुछ भी हो, हम तो लता जैसा बनना चाहते हैं, उनकी तरह हम फेमस होना चाहते हैं, उनकी तरह हम पैसे कमाना चाहते हैं, उनकी तरह मान प्रतिष्ठा बढ़ाना चाहते हैं। हम्म तो अब कह रहे हैं कि भाई लता कह रही है कि सब कुछ पाने के बाद भी अंदर कुछ खाली ही रह गया, कुछ खोखला ही रह गया, कुछ लगा जैसे कि भरा नहीं है, यानी कि मन की जो तृप्ति थी वो मिली नहीं। जबकि सोचा तो था कि जब उस स्थान पे, उस मुकाम पे पहुंच जाएंगे तो सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पहुँचने के बाद भी खाली ही हाथ रह गए। तो ये सार, इसी सार को जो महसूस किया था लता मंगेशकर जी ने, उन्होंने महसूस किया और अंत में कहा कि इसका कोई सार नहीं है। लेकिन लता ने उस सत्य को महसूस किया, उस सत्य को जिया और जीने के बाद उन्होंने कहा। लेकिन कोई दूसरा इंसान उस सत्य को सुन लेता है और सुनकर कहता है कि धन दौलत में, मान प्रतिष्ठा में, पद पदवी ओहदों में कोई सार नहीं है, तो वो बातें छिछली होंगी, मतलब उसका जो सत्य है वह स्थापित नहीं हुआ है।